जय हिंद। Study basera के नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज का सेशन आप लोगों को अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा। चलिए देखते हैं, आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन का पहला प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज के हैं। जैसे कि पहला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन के सामने है कि मन की बात कार्यक्रम में अमेरिका के किस राष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ भाग लिया था? अमेरिका के किस राष्ट्रपति ने भाग लिया था मन की बात कार्यक्रम में? तो ऑप्शन है, option A Donald Trump, option B Barack Obama, option C Joe Biden, option D J W Bush. तो इसका आंसर हो जाता है अपना ऑप्शन बी, ऑप्शन बी हो जाता है इसका answer, option B Barack Obama. और मन की बात कार्यक्रम की शुरुआत 3 अक्टूबर 2014 को शुरू हुई थी। 3 अक्टूबर 2014 को शुरू हुआ था मन की बात कार्यक्रम का। और Donald sorry Barack Obama participate किए थे नरेंद्र मोदी के साथ मन की बात कार्यक्रम में 27 जनवरी 2015 को। 27 जनवरी 2015 को बराक ओबामा मन की बात कार्यक्रम में आए थे। और बराक ओबामा का कार्यकाल जो था 2009 से 2017 ईस्वी तक था, 2009 से 2017 ईस्वी तक था। और बराक ओबामा डेमोक्रेटिक पार्टी के मेंबर थे, डेमोक्रेटिक पार्टी के राष्ट्रपति थे। और जो अभी जो प्रेजेंट राष्ट्रपति हैं अमेरिका के जो बाइडन, ये भी डेमोक्रेटिक पार्टी के ही हैं। जबकि डोनाल्ड ट्रंप, जो कि जो बाइडन के पहले जो राष्ट्रपति थे डोनाल्ड ट्रंप, ये रिपब्लिक पार्टी के प्रेसिडेंट थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर फाइव के नाम से किस ग्रुप को जानते हैं या आर फाइव किस ग्रुप को कहा जाता है? तो ऑप्शन है, ऑप्शन है BRICS, option B ASEAN, option C Quad, option D NATO. तो इनमें से किस सही आंसर कौन सा है इसका आप लोग ऑप्शन में बताइए, सॉरी कमेंट सेक्शन में बताइए। तो इसका आंसर चलिए हम लोग देखते हैं। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ब्रिक्स को हम लोग आर फाइव भी कहते हैं। ब्रिक्स को B R I C S, BRICS को आर फाइव भी कहते हैं। ब्रिक्स में 5 मेंबर हैं और इसे आर फाइव क्यों कहते हैं ये भी चलिए हम लोग जान लेते हैं। जैसा कि ब्रिक्स, जैसा कि हम लोगों ने पिछले वीडियो में देखा था, ब्रिक्स पाँच, पांच देशों का एक ग्रुप है, पांच देशों का यह ग्रुप है ब्रिक्स, जिनमें ग्रुप में हम लोगों ने पढ़ा था कि Brazil, Russia, India, C for China and S for South Africa होता है। तो इन पांचों देशों का जो करेंसी है वो करेंसी are से शुरू होता है, आर से शुरू होता है, इसलिए इस ग्रुप को आर फाइव कहा जाता है। आर फाइव इसलिए कहा जाता है। यहाँ करेंसी मैंने दे दिया है, करेंसी अगर क्वेश्चन आता है वो भी हो जाएगा। ब्राज़ील का करेंसी है रियल, रशिया का होता है रूबल, चाइना का सॉरी इंडिया का होता है रुपी और चाइना का होता है रेनमिनबी और साउथ अफ्रीका होता है R A N D rand, ये होता है। इसलिए इस ग्रुप को आर फाइव भी कहा जाता है।
तो इसका मुख्यालय कहाँ है ये भी हम लोग देख लेते हैं। तो ब्रिक्स का मुख्यालय जो है शंघाई में है, चीन के शहर शंघाई में है इसका मुख्यालय। और शंघाई में और भी क्या है वो भी कनेक्ट करते चलते हैं हम लोग। तो शंघाई में ही विश्व की सबसे लंबी मेट्रो लाइन भी बनी हुई है। शंघाई में विश्व की सबसे लंबी मेट्रो लाइन बनी है जिसकी लंबाई है 831 किलोमीटर, 831 किलोमीटर। और शंघाई में ही एनडीबी, एनडीबी के हेडक्वार्टर भी है, मुख्यालय भी है। एन, एनडीबी का फुल फॉर्म होता है न्यू डेवलपमेंट बैंक, इसका भी हेडक्वार्टर शंघाई में ही स्थित है। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के ब्रह्मोस मिसाइल में रूस की किस नदी का नाम आता है? तो ऑप्शन ए वोल्गा नदी, ऑप्शन बी मस्कवा नदी, ऑप्शन सी पिकोरा नदी, ऑप्शन डी लीना नदी। तो इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन बी मस्कोवा नदी। जो रूस की मस्कोवा रिवर है उसका नाम और भारत की ब्रह्मपुत्र रिवर का नाम मिलाकर यह ब्रह्मोस नाम की उत्पत्ति हुई है। ये ब्रह्मोस जो मिसाइल है, ये ब्रह्मोस जो नाम है, इन दोनों नदियों का ही नाम है। इंडिया की ब्रह्मपुत्र नदी और रूस की मस्कोवा नदी, ये दोनों नदियों का मिलाकर ही नाम के लिए नामकरण इसका हुआ है, मिस, मिस, इस मिसाइल का नाम। क्योंकि इसका निर्माण जो हुआ है, इस मिसाइल का निर्माण रूस की सहायता से भारत द्वारा किया गया था। भारत और रूस दोनों के ही सहयोग से यह मिसाइल का निर्माण किया गया था। चलिए थोड़ा डिटेल भी इसके बारे में देख लेते हैं। तो भारत की ब्रह्मपुत्र नदी और रूस की मस्कोवा नदी का नाम से इसका नामकरण हुआ है। तो मिसाइल के बारे में थोड़ा देख लेते हैं हम लोग। तो यह ब्रह्मोस मिसाइल एक क्रूज मिसाइल है। ब्रह्मोस मिसाइल एक क्रूज मिसाइल है और इसका निर्माण भारत के डीआरडीओ, भारत के डीआरडीओ जिसका कि फुल फॉर्म है defence research and development organisation है, और रूस की कंपनी एनपीओ मशीनो मशीनो स्ट्रोनेशिया, एनपीओ मशीनो स्ट्रोनेशिया और भारत के डीआरडीओ, इन दोनों कंपनियों द्वारा मिलकर इसका निर्माण किया गया था। ब्रह्मोस मिसाइल का निर्माण किया गया था। और डीआरडीओ की स्थापना 1958 में हुई थी। 1958 में डीआरडीओ की स्थापना, स्थापना हुई थी। और ये क्रूज मिसाइल, मिसाइल दो प्रकार का होता है, ये भी ध्यान में रखना है बस समझने के लिए कि अगर ये समझ में रहेगा तो याद करने आसान रहेगा। दो प्रकार की मिसाइल होती है, जिसमें पहला है क्रूज मिसाइल और दूसरा है बैलिस्टिक मिसाइल। बैलिस्टिक मिसाइल तो क्रूज मिसाइल जो है छोट कम दूरी के लिए होता है, कम दूरी के लिए क्रूज मिसाइल होता है। और बैलिस्टिक मिसाइल जो है दो लंबी दूरी पर मार करने के लिए, मान, मान लीजिए इंडिया से बहुत दूर दूसरे कंट्री में मार करना है, जैसे अफ्रीका, अमेरिका, तो वहाँ भेजना है किसी मिसाइल को, तो बैलिस्टिक मिसाइल का यूज किया जाता है। और क्रूज मिसाइल छोटी दूरी के लिए इंडिया को, पाकिस्तान को, सॉरी चाइना को, पाकिस्तान को इसको मारने के लिए इस तरह का क्रूज मिसाइल का उपयोग किया जाता है। बाकी स्पीड और उसकी स्पीड और मारने की क्षमता के हिसाब से, डिस्टेंस के हिसाब से उसका भी डिवाइड, डिवाइड किया जाता है। आशा है आज, आज का सेशन आप लोगों को पसंद आया होगा और आप लोगों के बहुत ही हेल्पफुल रहेगा और इन्फॉर्मेटिव भी है। तो चैनल को लाइक और शेयर करते चलिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के साथ एक्सरसाइज अभ्यास करने के लिए। मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद।